अफसर बनना चाहते हो तो कहीं और क्यों जाना, गूगल Play Store से हमारी app ias with harimohan download करो और तैयारी शुरू करो। नेपाल, दोस्तों नेपाल के बारे में जितना हमने पीछे कवर किया है, चीन, चीन को जितना अभी तक हमने कवर किया है, लगभग उतनी ही या उसकी कम से कम 80% जो हाईलाइट है मीडिया, इंडियन मीडिया के अंदर, वो नेपाल की रही है। और नेपाल के मामले में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहा है वो वहाँ पे पर नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी यानी एनसीपी का, और उस एनसीपी के अंदर भी जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है वो नेपाली पीएम केपी शर्मा, खड़ग प्रताप शर्मा ओली या केपी शर्मा ओली का रहा है। दोस्तों आज के दिन नेपाल एक ऐसा देश बन चुका है जिसके ऊपर हम ज़्यादा देर भरोसा नहीं कर सकते, और अगर इंडिया चाइना वॉर हुआ तो अगर आप में से कोई भी ये उम्मीद कर रहा है कि चीन हमारी, नेपाल हमारी किसी तरीके की मदद करेगा तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि उसकी हरकतें जो हैं उन हरकतों से लग रहा है कि आने वाले समय में हो सकता है वो चीन की मदद करे और भारत को नुकसान पहुंचाने की पूरी कोशिश करे। ऐसी मैं क्यों कह रहा हूँ, मेरे पास पूरी एक सीरीज़ है जिसके ऊपर मैं आपसे पूरा प्रॉपरली डिस्कशन करूँगा, लेकिन अभी की अगर बात की जाए तो नेपाल ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन किया है या इम्पॉर्टेंट एक स्टेप लिया है। जो वहाँ पर धारचूला जिला है उसका एक बैस गांव की पालिका है। बैस गांव की पालिका के जो अध्यक्ष हैं मिस्टर दिलीप पाल, दिलीप कुमार या दिलीप पाल समथिंग, वो दिलीप, मिस्टर दिलीप जो हैं उन्होंने एक घोषणा की पालिका की तरफ से कि जो भी भारतीय, जो भी भारतीय लिम्पा, लिम्पियाधुरा भारतीय इलाके के लिम्पियाधुरा में रहते हैं, उन वो सारे अगर चाहें तो भारतीय नागरिकता छोड़ या फिर भारतीय नागरिकता के साथ साथ नेपाल की नागरिकता भी ले सकते हैं। और उसके अंदर जो मेन गांव है वो है धारचूला तहसील, जो पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट भारत के अंदर है। उसके गांव हैं नाबी, कुटी, गुंजी और लिम्पियाधुरा। इन सबको साफ प्रस्ताव दिया है कि यदि ये लोग चाहें तो नेपाल की नागरिकता ले सकते हैं। अब ऐसी सिचुएशन में नेपाल का ये मामला और इस ऑफर को देना, इस प्रस्ताव को देना, और साथ में उस प्रस्ताव को अगर देखा जाए तो ये क्यों, क्योंकि उसके पीछे वो तर्क भी देते हैं कि 2015 की जो न्यायपालिका के चुनाव हुए थे इन लोगों ने उसमें भी हिस्सा लिया, ग्रामीण आम चुनाव में मतदान करते हैं, और 2018 की जनगणना में भी जो नेपाल की जनगणना हुई उसमें भी इन गांव के लोग शामिल हुए थे। तो इस वजह से बैस गांव के जो नगरपालिका अध्यक्ष हैं उन्होंने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि यदि अतिक्रमण वाले क्षेत्र, यहाँ ये वर्ड है अतिक्रमण, अतिक्रमण वाले क्षेत्रों के अंदर अगर रहने वाले लोग भारत की नागरिकता छोड़ नेपाल की नागरिकता लेना चाहते हैं तो उन्हें उनका स्वागत है। दोस्तों यहाँ नेपाल के पीछे चीन की साजिश समझिए कि असलियत में ये डिस्प्यूटेड एरिया घोषित करना। स्टेप वन क्या था इनका? स्टेप वन ये था कि सबसे पहले डिस्प्यूट डिक्लेयर करो कि आपका ये डिस्प्यूटेड एरिया है, उस डिस्प्यूटेड एरिया का उसके बाद मैप जारी करो, और मैप जारी करने के बाद वहाँ के लोगों को, वहाँ के लोगों को नेपाल की सिटीजनशिप भी देना शुरू कर दो। और जैसे ही वहाँ के लोगों में से कुछ थोड़े बहुत भी शुरुआत हो गई ना। अब थोड़े बहुत लोग भी अगर उस गांव की या नेपाल की सिटीजनशिप लेना शुरू कर देंगे, थोड़े बहुत लोग भी, then वहाँ पर नेपाल का दावा पक्का होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों ये नेपाल की एक चाल है और दुश्मनी भरी चाल है। आगे मैं इस चीज़ के ऊपर इलेबोरेशन, इलेबोरेटेड डिस्कशन किया जाएगा जैसे जैसे डेवलपमेंट्स आएंगी, लेकिन अभी सोच कर देखिए नेपाल की दुश्मनी भरी चाल, नेपाल को ये केपी शर्मा ओली ले कहाँ जा रहे हैं इनको अभी पता नहीं है। नेपाल और भारत की दुश्मनी नेपाल को भारी पड़ेगी। भारत को तो सिर्फ इतनी भारी पड़ेगी कि उसे चीन से खुले तौर पर भिड़ना पड़ेगा, लेकिन नेपाल अपने आप को बेचकर चीन का कर्ज नहीं चुका पाएगा। बर्बाद होते हुए देर नहीं लगेगी। नेपाल एक अंधेरी गली में जा रहा है जिसे ड्राइव कर रहे हैं मिस्टर केपी शर्मा ओली। वहाँ के लोगों को सुधर जाना चाहिए, संभल जाना चाहिए, गलत दिशा में ना जाए और भारत के साथ दुश्मनी बहुत महंगी पड़ेगी। नेपाल अपनी हालत को समझे।